हां जी तो कलवाली क्लास में क्या पढ़ा था हमने कलμάली क्लास में हमने दो राजा के बारेम पढ़ा ते बड़े दो राज़्ाय था उसका है लो फिर फिर युद्फा पांच मिनिट में अपने रेविजन कर लेते हैं लोगं उन्हें पड़ा था कि सांगागी जब डैथ हो गई थी तो सांगाग बाद अगला राजा कौन बने तो सांगागी सबसे बड़े बेटे थे भोज राज जिनकी साधी मीराबाई के साथ वी थी उनकी म्रत्यों सांगा के जीवनकाल में ही हो गई थी फिर दूसरे थे रतन वो राजा बने और वो बुंदी के स्वरजमल के खिलाफ शिकार खेलने के लिए गये थे वहां पर दोनों साथ में किसी बात पर जगड़ा कर लिया और दोनों लड़ते वे मारे गये थे फिर उसके बाद राजा किसको बना जाय थे विक्रमादित्य और उदे सिंग सांगा के दो बेटे थे जो उनकी एक हड़ी रानी कर्मावती के बेटे थे विक्रमादित्य में में ज्यदा लखन थे नहीं तो और उसकी गार्जियन बनी, उसकी सरंग्सिका बनी करमाउती संबालती थी, गुजुरात में उस समय सुल्तान हुआ करता था बाहदुर्सा, और बाहदुर्सा को जब यह बात पता चली, कि आजकल जो मेवाड है वो थोड़ा कमजोर हो रखा है, तो बाहदुर्सा ने यहां पर 15 1333, 1533 में यहां पर अटेक कर दिया था, करमाउती को लगा की पार नहीं पड़ेगी, इसलिए करमाउती ट्रीटी कर लेती है, संधी कर लेती है, और बदले में एक किला दे देती है, कि तू हमारे प्राक्रमन मत कर, हम तरे को एक किला दे देंगे, रन्थम भोर्ष, तो रन पर नहीं पहुंच पाया, उससे पहले लड़ाई करनी पड़ी, दुस्मन की सेना बड़ी हो, अपनी सेना छोटी हो, तो लड़ने का एक तरीका होता था जिसको साका बोलते थे, 1535 में चित तोड़खा दूसरा साका किया गया, रनी करमाउती जोहर कर लेती है, और देवलि पांडू पोल के पास लड़ते वे बाकसिंग उसके अंदर सहीद हो गये थे, बहादूरसा यहां पर कबजा कर लेता है, लेकिन जब उसे समाचार मिला, कि हुमाईयों ने मालवा पर कबजा कर लिया, वो हुमाईयों से लड़ने के लिए मालवा की तरफ गया, लेकिन तब चितोड़गा सासन किसको दे, तो उड़ना राजकुमार प्रिच्वी राज जोते, उनकी दासी का एक बेटा था, बनवीर, उसको कुछ समय के लिए चितोड़गा सासन दिया गया, लेकिन बनवीर ने यहां पर मामला गड़बड़ कर दिया, उसने कहते हैं, विक्रम सामंतों को बुला कर उदे सिंग को वहां पर फ्रकट किया गया, फिर उदे सिंग के सामंत गये, 1540 में उदेवपुर में मावली नाम की जगह पर युद लड़ा, जोतपुर का माल देव भी साथ देने के लिए आया, और यहां पर बनवीर को हरा कर भगा दिया, बनवीर य चाता था, साधी उदे सिंग ने कर ली थी, मैंने बताया था, कुम्बलरीड के लिए में उनका जाली रहने का महल आज भी है, इस बात पर उदे सिंग और माल देव नराज हो गए थे, बाद में जब उदे सिंग की अजमेर के हाजी खान पठान के साथ लड़ाई हुई थी तो उसके अंदर माल देव जो हाजी खान पठान का साथ देता है, उस युद का में नाम बताया था, हरमाडा का युद, अजमेर में जगह है, 1557 का वो युद था, फिर मैंने बताया था कि 1559 में और आपके उदे सिंग के पोता हुआ था, महरणा परताब के सबसे बड़े क कुमर अमर सिंगा जन्म हुआ था, इसलिए एक लिंग जी की धोग लगाने के लिए गये थे, फिर वहीं पर उन्होंने उद्यपुर पास की पाहडियों में उद्यपुर नाम अग एक पूरा नया सहर बसा है 1559 में, और वहां पर उदे सागर नाम की जील बन वाई थी, इन्हें की टाइम में अकबर ने 1567-68 में हमला किया, इस बार चितोड़ वालों ने अपनी स्ट्रेटरजी चैंज की, रहना आता था उसके परिवार को पहले ही गिरुवा की पाहड़ियों में सुरुक्सित भेज दिया गया, जैमल और पत्ता के नत्रतुवें में पत्ता का हुआ था, और उसमें जैमल जो था, पहले अकबर की सनुग्राम नाम की बंदूग जो थी, उसे गाहल हो गया था, यह लिए जैमल कला राठोड के कंदों पर बेठकर युद्ध करता है, इधर जो आपके पत्ता की जो पत्नी थे, जैमल की जो बहन थे, फूल कमर उनके नतरतों में यहां पर कैसरिया होता है, जैमल और कला राठोड जो थे, कला राठोड कंदों पर बिठा कर युद्ध करता है, इसलिए कला राठोड को हम चार हाथ का दे होता करते हैं, और यह दोनों लड़ते वे साथ हम मारे गए, यह आपके हन्मान पॉल और जरी किया गया था, तो वो भी थोड़ा याद रख लेना पुछावा सा सवाल था, और अकबर जैमल पत्ता की वीरता से बड़ा परभावीत वा था, और जैमल पत्ता की मूर्तियां उसने आगरा की किले में लगवाई थी, लेकिन बाद में औरंग जैवन मूर्तियों को त उदे सिंग विकांदर के राजा थे, उन्होंने मूर्तिया लगवाई थी यहाँ पर, और फिर हमने एक ही यह पड़ा था कि कालांतर में उदे सिंग बाद में चे तोड़ से तो जब निकल गया तो गोगुंदा चले गया थे, गोगुंदा उनकी राजदानी वाकरती थी और गोगुंदा में वहीं 28 परवधी 1572 को उदे सिंग का निधन हो गया था, और वहीं पर उदे सिंग की चतरी बनी गया, उदे सिंग जाते जाते गड़बढ कर गये, वो अपने बड़े बेटे परताप को रजा नहीं बना की गये थे, अपने छोटे बेटे जगमाल को र किलास से लेके 10th किलास तक जब तक हिष्टरी पढ़ते हैं, परताप का नाम किसी ना किसी रूप में, कही ना कहीं, कैसे ना कैसे पढ़ते ही रहते हैं, परताप प्रतेस्मणी है, जन-जन का नायक है, राजस्थान ये नहीं, भारत ये विश्वे की लोग उस आदमी को ज चलिए, तो क्या-क्या बाते हैं, देखो परताप की बारे में, नोर्मल सुरुवाती इंट्रोडक्शन है थोड़ा सा, मैं बता दूँ आपको, परताप की मम्मी का नाम क्या था, पापा का नाम क्या था, ये बता दे, परताप की जो मता थी, उनका नाम था, जैवंता स्ट राथ सोनंगरा की लिए उडत कान को बबन्लगेट की कि बताया गया था चालkt बंधे इसदती कोन करेगा गए अपनी बेटी की सादी होन करेगा तो पाली Č पाली धात béожд को सब्सक्राइब पीताजी का नाम मेरी जन्म कई हुआ था तो जन्म वियाद रखने वानी बात है ज्यादा तर जन्ती थियां बगेरा मनाते ही रहते हैं तो आता ही रहता है तो 9 माई 1540 इस्वी को जन्व हो था 9 में 1540 एड़ी जो थी उसको जन्व हो था पर ना कई बार आप देखना आज कल कहते होड़ा सोसल मीडिया आ गया तो फेस्बुक पर परताब की जैन्तियों फिर खूब सारी बधा ही मिलती रहती है कुछ लोग किसी दिन जैन्ती मना रहे हैं कुछ लोग किसी दिन जैन्ती मना रहे हैं कोई 9 मई को मना रहा होता है कुछ किसी अलग ही तिथी को मना रहे होते हैं तो वास्ताव में वह 9 मई 1540 तो जेट का महिने आता है, जेट के महिने में सुकलपक्स की तृतिया को जन्मुआ था, सुकलपक्स मतलब जिसके अंदर चांद दिखता है, और सन कौन सा होगा, तो हमेशा जो इस्वी होता, इसमें 57 साल जोड लिया, गरो, 57 साल जोड लोगे तो अपने आप में वो आ जाएगा 57 साल जोड जोड लोगे तो यह जाएगा तो यह विक्रमी केलेंडर है, विक्रमी सम्होत है, तो यह भी याद रिख लेना, तो यह थोड़ा, पुछे तो नहीं एक्जाम में, पर वो कभी गडबड़ी होता हो, दिमाग में रिखना गी, नो मही को मना रहे हैं, इसका मतलब का जन पर हुआँ, कुमबल गड़ की किले में परताअप का जन हो था, कुमबल गड़ की के लिए में परताब का जन हो था, तो कुमबल गड़ की किले रहे हैं, तो 9 मई 1540, देखो और एक बात ब debates आँ, यह यह वाली, जह मैं तारीक पड़ता हूं, तो मुझे एक छिज ब पारने के लिए गया था तब पंद्हावी जो थे वह अपने बेटे चंदन को वहां पर सुला देते हैं और उदेस सिंग को बचा लेते हैं बन्वीर चंदन को मार्के चला जाता है फिर आगे की कहानी का इंट्रेस्ट है देख़वा आगे फिर कहानी यह केती है कि आप यह कैसे कह सकते हो वह जो घटना है घासपुस की तोकरी वली जो बताते है वह 1536 की बताते हो मतलब कोई बच्चा 1536 में इतना चोटा सा है कि उसको घासपुस की तोकरी में आप लेके जा रहे हो और मतर चार साल बाद 1540 में उसके खुद के बैटा हो जाता है तो यह तो बड़ा यूं कोंट्रडिक्टिसर लगता है तो नहीं ऐसा कुछ भी नहीं था तब तक काफी बड़ी उम्र थी 14 साल के थे लगभग उदे सिंग और कोई तोकरी में डालके नहीं बाका दंगूली पकड़ी पापापा चला यह पर चीज़ों को इसलिए आपड़े को लगता है और अपने क्या एक बड़ा दुर्भग्य है कि अपने हिस्ट्री कहानियों में पढ़ी जाती है ज़्यादा तर और हम कई बार कहानियों को एक्जक्ली इतियास ही मानने लग जाते हैं तो वहां पर वो कॉंट्राडिक् क्यूशन किसे पूछा जाता क्या था क्या था और पहाड़ी परदेसों में मेवाडवला जो ही हां कोई छोटा बच्चा होता है उसको किका ही बोलते हैं तो परतापन नहीं, कुम्बा, सांगा, राज सिंग, अमर सिंग, बापा, रावल, कोई भी चोटा बत्चा रहाओं तो उसे कीकए काहओं गाओ मैसा रधिक बत्चा उसको करें काका लड़की को एवन काकी काका और काकी तक बोल देतें तो कोई छोटा बच्चा होता उसको बोल देतें अपने यह थोड़ी करें चक्ति कि सब्सक्राइब पर फिर भी कंकि वालों ने पूछ लिया चुंकि किताबे लिख देती हैं आपने भी याद कर ले नियुनके बच्पन का नाम की अता, लिक मैं की अता था फिर कह लिखा भा आ गिए फिर लिखा रानी का नाम की आता है तो ुअ रानी का नाम पिडले ने हैं कि अजब देपवाओर, वैसे कई राइनिया सुनना देखो बात सुनने राजाओं के एक रूल हुआ करता था कि राजा के मरने के बाद जो अगला बेटा राजा बनेगा वो पिता के अंतिम संसकार में उसकी जो फिनरल हुआ करता था उसमें भाग लेने के लिए नहीं जाएगा बाकी जो बेटे होंगे वो पिता के अंतिम संस्कार में जाएंगे पिता को मुखागनी देंगे उनकी लास को कंदे देंगे एकदम बाल कटवाएंगे रोना दोना जो हो सब करेंगे जो अगला बेटा राजा बनेगा उसके लिए यह नहीं हुआ करता था उल्टा यह कहते थ इसके तो राश्ट लग के कि राजा की गड़ी खाली नहीं रहने चाहिए अब उदेश इंग राजा किसको बनाकर जगमाल को राजा करने के लिए और जगमाल फेर गये तो उनकी lasts यखाय वहां इनमें सक्ति साली कौन इनमें परभाव साली कोन है और और शबने का साप परभाव शाली तो प्रताफ है तो जागमाल गोरजा कैसे बना दिया दिखता नहीं आपको कि अकबर के अटेक बरे हैं लगातार मेवाड गिरा वा है संभलत पा नहीं रहे हैं और अस उस आके आप उससे बनीस्बत कमजो राजमी को बना रहे हो गलत बात नहीं आई और मैंने एक दिन आपको पहले बात बताई थी कि राश्तिलग का अधिकार जो था वो सलूंबर वालों की फास में था कि जो सलूंबर का फ्यूडल लौड होगा वही राजा का राश्तिलग करेग उसकी सहमती से उसकी कंसेंट से अगला राजा बनाया जाएगा और उसमें सलूंबर के जो सामन तुआ करते थे उनका नाम था क्रिशन दास चुंडावत थे चुंडाजी के वंसे जोए इसलिए चुंडावत हो गए राजा गोशित कर दिया गया थे वापस आए वापस आगे उनको का जगमाल जी को का जगमाल जी आप राजा नहीं हो हम तो रजा परताफ को बना कि लें राजावली शीट पर अप सामने वाली कि अघ्वालियाद नाराज होए ते चलाए तो अकबर के पास चला जाता है आप अगबर ने उसको जागीर दे दी जहाजपूर्श जहाजपूर की जागीर दी थी पर आगे मा और जब शिरोई पढ़ाँ तो मा और बताऊंगा बाद में अखबर ने उसको आदा शिरोई दे दिया था जगमाल को जगमाल यहां से नराजोग अखबर के पास में चला गया था परताप को तो अब याद रहें कि परताप का रास्तिलक कहां पर वा तो गोगुं से करवाया जाए तमन्चे भी डिस्को किरें तब डांस वांस किया जाए तो परताप ने वैसे भी अपनी राजदा ने भी पहले गोगुंदा हुआ करती थी उद्यसिंग के तरफ शिफ्ट करते हैं और अपना दुबारा विदिवत सिस्टेमेटिक लिगल रूप से कोरोन तो आज पास के सारे राजा को नियोत्ते दिए गये इंवीटेसन दिये आओ एक राजा की कोरोनेशन सरेमनी ओर रही है और अभी भी देख लो कि अपने कहते हैं वह रष्ट्र पती जीत गया तो अपने मोधी जी उनको बढ़ाई देते हैं और आपने कभी नोटिस किया तो वेसे वेसे राजा ने अपने आसपास वड़ों को भी बूलाया कि अरसार्याओ बाकियों के नाम तो याद रहे नेरे एक बंदे का नोटिस करने वाली बात है इतियास करण उसको थोड़ा ज़दा मेंसन किये उस समय मारवाड का राजा वा करता था चंदर सेन कौन था मारवडगा राजा चंदर सेन और ये अकबर से पंगे ले रहा था अकबर की खिलाफ लड़ रहा था तो चंदर सेन भी इस रास्तेलग समारों गंदर आया वा था ये बात याद रखने वाली है कि देखलो परताप ने अकबर का एक जो विरोधियों उसको तो इस्प लोग है उनको इकठा करने का परियास कर रहा है उनके साथ में गठ्थबंदन बनाने करियास कर रहा है उनके साथ में कोलोब्रेशन करने का परियास कर रहा है तो परताप का पहला रास्तिलग तो गुगुंदा में हो गया था और उसका विदिवत सिस्टेमेटिक लीगली क यह बात याद रिख लेना राजा कब बना प्रताप 1572 के अंदर प्रताप राजा बन गया था पंद्रासो सित्यान मत्र लगबग 25 साल का सासंद राया 28 फर्वरी 1572 वही जो उदे सिंग के मरत्यू का दिन है होली का ते वहार था उसी दिन प्रताप का राज्ति लगवा था तो वह मैंने बात बताई दीथित याद रख लेना यह भी याद रहे दलो मलिक देता हूं वापस 28 फर्वरी 1572 वही जो लगवा था आगे मरत्यू हम आगे और पड़ेंगे तब पड़ी लेंगे 25 साल यह याद रखना यह भी एक बार कृष्ण पूछाव है कि प्रतापने कितने वर्सों तक सासंद किया था प्रतापने 25 साल सासंद किया था याद रख लेना थोड़ी बा आपका वह जो विक्रमी के लेंडर हो था उनसके उसका और उसका महीना वह 15 सोरी साल है जो उसका 1597 और उसका बर्थ पहले सकता कुंबलगड के अंदर जन्मुआ था बच्पन का नाम किया था किका मैंने बात बताई दिया आपको रानी का नाम किया था खूब सारी रानिया रास्तिले कर किया किसने तो यह लूंबर वालों के पास में रई होता था सलुमबर का बंदा कौन說 लूंबर कह किसने किर lijा क्रिष्न दास यह प्रताप की शुरुवाती जानकरियां अपने पास आगे पड़ते हुए और क्या क्या बाते आपने पास कर दोब कर अगे लिखा में अकबर के दूत कर अब जब अकबर को पता चला कि महाराना पर ताप राजा बने हैं वहां पर अकबर ने महरणा परता आपको समझाने के लिए अपने कुछ मेसेंजर बेज़े अपने कुछ दूत बेज़े अकबर यह चाता था ग्यार उदेश सिंग तो माना नहीं उदेश सिंग ने तो मेरी अधिनता स्विकार की नहीं आप तू कर ले लड़ाई जगड़ा अपने बंद कर देते मिलजुल के राज कर लेते तू मेरे अधिनता स्विकार कर ले मेरा मनसफदार बंजा और मैं तरी अलग लग जग़े पर अपोइंटमेंट कर दूंगा तेरे राज्ये को भी सुरक्षा रहेगी उसको भी खत्रा नहीं होगा और मिलजुल के राज कर लेंगे तो कहते हैं कि परताब को समझाने के लिए अकबर में चार बंदे बेज़े थे चार दूत बेज़े थे संख्या भी याद रखना की चार कौन कौन तो सबसे पहले एक बंदे को जिसको बेजा था उसका नाम था जलाल खांक कोर्ची इसको तो राजा बंदे भी बेज दिया था पंदरासो बहत्तर में परताब राजा बनता है पंदरासो बहत्तर के अंदर इसको बेज़ दिया गया था जलाल खांक कोर्ची वाक पटू बोलने में बहुत तेजी हूं वीटी मैंन था इसको बेजा रिसको आगे तू यार जाके बात कर और मामला बढ़ा आपने जलाल ख थोड़ी सी बात और करनी थे आपके, बताओ, क्या बात करनी थे, कि वो आपके फापा तो माने नहीं थे, आपका थोड़ा ठीटीव इडिटीशन दिवंदी के बारे में क्या कहना है, परताप नहीं करना मेरे दिशा कोई मूर ने, थोड़ा देख लो, उपर नहीं चलेगी क मानने के लिए तयार नहीं है, अकपर में जोजा है, अब क्या किया जाए, अकपर के दिमाग में है, राजस्थान का बंदा है, राजस्थान का राजपूत राजा है, क्यो ना राजस्थान के किसी राजपूत कोई बेजा जाए, ताकि इसको पटा सके हो, यंग बंदा 32 सा ताकि उसकी बात थोड़ी मान ले और अकबर के दरबार में घ्यंग राजकुमार था मान सिंग। तुम के ठीक दूसरा जो बंदा भेजा गया था आइस 1570 मी तप 25 सगा मां सिंग मां सिंग यहां पर आया मां चिन ने बात करने के लिए प्रताप को बुलाए हैं कते हैं बायदा सीयाम वहांपर और प्रोटचॉल होता है अमेरिका का विदश मंत्री आये तो बहरत का विदेश मंत्री मिल लेगा पाकिस्तान का सुचना पर्सरण मंत्री आये तो अपना सुचना और परताब के जो बेटे थे सबसे बड़े वेड़े उनका नाम ता अमर सिंग को बेच दिया जए तो अमर सिंग को बात्चीत करने के लिए पर मान सिंग को यह लगता था यार महा कवर का दूत हूं मेरे से बात करने के लिए रजा खुद आए वह है अमेरिका माईबाप पर जो होस्ट है वो तो खुदी नहीं है माँ गेस्ट आगे बेठा वह फिर तोड़ा अमर सिंग के लिए अमर सिंग तोड़ा यूं बदमाश टाइप अपने जो गाओं में करते हैं कि बहुत शरड़ है उस टाइप का अचा था अमर सिंग तोड़ा लेट गया जा के सामने बेठ गयार मांशिंग प५छा है तो उनो आउंसा के सामने मांशिंग समझ गया जियह कर राया के यह जिए नहीं आए जेंह उनको फटके e kr युद्ध के मैदाने में सेना लेके आउंगा और वहीं देखेंगे और वह जाने लगा अमर शेंग बड़ा बद मासाथ में जैसे थोड़ा सा आगे चला मान सिंग और अमर सिंग ने पीछे से आवाज लगई अरे अंकल सुनो तो एक बात तो सुनके दो क्या वाब तेरे क्य युद्ध के मैजाने चैना लेके आउंगा युद्ध करूगा और मार दूगा तुम सबुकों में अंकल एक काम करना अकले मताना फूंपा जी को साथ लेकर आई जो अकबर था उसके साथ में मान सिंग बुगा के साधी हो रहे ती इसलिए उसने टॉंट मारा वापस के अक अंकल प्लीज एक लश्ट बात और सुझत है तो तो महां पर में दी बहुत अच्छी मिलती है तो मैं गरूंगा तो वह जी के लिए ले जाना अपने अब तो मान सिंग और बैंकर गुषा वान सिंग गया अकबर के पास मान सिंग मुझे अभी सेना दो मैं अटेक कर आउना उसको मार दूंगा वहां पर मेवाज़ुत वालों और को तभा कर दँगा अकबरने बचाद बात क्या क्या वी बात तो बता परताव ने क्या कहा दो skilled offensive कि वह आए ने मेरे सेब्सकर आएर्या कुमार अंप कर लेगा हमारे ऑर से ने मेरे साथ बद्भ्त माहन सिन्ह चाहिए वे लिए और मां सिंह जी के पापा थे भगोंत नास जी और बगोंत दास जी का जब वो सीनिर से मिलना चाहता था आप मिल जाकर तो तीसरे बंदे किसी को भेज़े गए थे तो भगोंत दास जी थोड़ दिन बाद में इनको भेज दिया था 1573 में सेप्टमबर में भेज दिया था इनको इस बार बहुंदास जी रखेश जी यह तो परताप बात करने के लिए और परताप ने आगी बातचित की है बहुंदास जी ने उनको समझाये कि यार लड़ाई करने में कुछ नहीं पड़ा है और संदी कर लो यार हमने भी तो कर रखी है परता आपने उनको एक सिंपल सी बात कई कि बागोंदास जी किसी ताइम में मेवाड जो था वो राजस्तान का सर्वोपरी श्टेट हुआ करता था और आज से 50 साल पहले लगबग खानवा के युद में जब अकबर के दादा जी के साथ बाबर के साथ मेरे दादा जी रहना सांगा लट रहे थे तो आपके आमेर से जो प्रिच्वी राज जी थे वो हमारी तरफ से लड़ने के लिए हमारे जंडे के नीचे लड़ने के लिए अब आलागी मेवाड में उतनी शक्ती नहीं रही होगी पर आप आप एक काम करो आप अकबर के खिलाफ लड़ाई कर लो मैं आपके जंडे के निचे लड़ लूँगा लेकिन अकबर के जंडे के निचे तो मैं आज लड़ून कल लड़ू बगुंदास जिन कहा है और मुझे लगता है तर दादा जी का भी तोड़ा दिमाग सरकावाई था तुम वापस और ही गलतियां कर रहा हूं और हूम तो नइर जंडे के निचे लड़ेंगे तुम्हें जेसी कर न भ् неё और वेशे कर लो मह तूम्हें समझान और यह था माणो ओ थीक मानू तू अपहर को नहीं मांधररेवा अकबर ने फिर एक प्रियास के अज़िकैanal बात क सब्सक्राइब तोडरमल जी को का वाइट तुम वितमंत्रियों जागे समझाओ रहे उसके इंदू-इंदू बड़ा थोड़ा पूत हो रहे तुम्हारे तुम छोटे राजा हो इतने पैसे तुम्हारे पास नहीं है स्टेट छोटा है इतने सालों से लड़ाईयों में फसे वे हो कैसे पार पड़ेगी तुम्हारे इसलिए मैं करता हूँ संदी कर लो कोई कुछ ही नहीं रखावा लड़ाई के अंदर इसमें तेरा घटा उसका कुछ नहीं जाता प्रताप ने टोडरमल जी का कि टोडरमल जी आप तो चिंताय मत करो आप अकबर को जागे को वो लड़ाई तेयार रखे अपने आप भामा सा खूब सारे है कोई ना कोई अपने धन दे के चलाई जाएगा तो टोडरमल जी को भी उसने भेज दिया इस परकार अकबर ने परताप को समझाने के लिए चार मेसेंजर आपस भेज दिया ये परताप का स्वभी मान है कि वो अकबर से किसी भी रूप में हार मानने के लिए तेयार नहीं थै यह उसका self-respect है, कि वो संधी करने के लिए भी अकबर से तयार नहीं हुआ था, जब कि अकबर में बार बार प्रियास किये, अब जब बादचित के सारे रास्ते बंद हो जाएंगे, फिर तो क्या तरीका बचेगा, फिर लड़ाई बचेगा, फिर लड़ाई होने सोभाव एक पर अपने यह याद रख लें, आगे समझाने के लिए कौन-कोन आये थे, पहले जलाल खान कोर्ची आता है, बाद में बाब बेटे आये थे, पहले बेटा आया था, बाद में पिताजी आये थे, बेटा कोन? मान सिंह, पिताजी कोन? भगवन दास, कहां के थे तो आमेर के फिर वित्मंत्री आये थे, वो कौन थे, तो डुर मिल दी, संद्व गएर आमेने बताए थे, याद देख लेना आप, यह वाली बात थोड़ी याद रखने, अब आगे पढ़ते हैं अपने, आगे आगे पढ़ते हैं, अब जब बाचित के सारे रास्ते बंद होगे, तो युद्ध होना था, युद्ध हुआ, प्रसिद युद्ध इतियास का, आप सब जानते ही हैं, मुझे ज़्यादा बताने क्या हो सकता हैं इस युद्ध के बारें, फिर भी थोड़ी बात करते हैं, लिकावा हल्दी गाती युद्ध, सबसे पहले बात आती है कि कहां पे य युद्ध कब हुआ, वापस वोई जून का महिना, 18-15 सुचित, यही तारिक है, हलांकि यह कुछ इतियास कार जो अपने हैं, इसको 21 जून भी मानते हैं, पर अपने बाई रास्तान बोड़ वाली किताबों में सब में 18 जून ही दी विये, तो आप तो अपने 18 जून ही मान युद्धा, ब् Gaming इड़िया, तो भई और एक आसब खां नाम करके दो सेनापती था मान सिंग्गों पहली बार किसी युद्द में इंडिपेंडिनन्ट बना की बेजा गया था तो हो अल्दीमाटिगाटि का युद्ब है पहली बार स्वतन्तर सेनापती थाओ फर्स्ट टाइम इंडिपेंडेंट कमांडर बनाया गया उसे, सुवतंतर सेनापती बनाया गया था, मांद सीन्ह को ओण तो फ़ेंडेंडेंट घिया हूँ, मांद सीन्ह को बेजाती अकबर वियुम्हानज आ, मांद सीन्ह के प्थागता है कि मांद सीन्ह का बनाया डन जीनिदेंद वकार बनाया था बश्शन बिसीज़ i Georg के कष़ा कि आगा॥ तो उसना आसब खा औरमान शेंग खाव है तुम दोनों जाओ इधर से तो इधर परताप की तरफ से आसबास में जो भी मुगलों के विरोधी थे आसबास में जो भी अखबर के विरोधी थे उन सब को परताप नहीं कटा है उनकी सेनाय आई जैसे गवालियर से एक बंदा आय अकबर के साथ और ये केवल खुद ही नहीं आया था तीन बेटे और सालीवाहन आया था भावानी सिंग आया था प्रताप सिंग आया था तो गवालियर से आया थे राम सत्वोमर्ष याद रख ले ना आप शलूमबर वाले आमेसा सहनापती होते थे शलूमबर वाले राज्टेल किस ने किया कृष्ण दास चुंडावत उनका नहां इमयाद रखना तो क्रिश्ण दास चुंडावत ने भाग लिया था और अफगान अफगानों की मुघ्लों के साथ बनती नहीं थी मैंने पिछले व पूंजा यह भीलों की सेना के साथ में आये वे थे तो इस परकार से कुछ लोग थे जो उदर परताब की तरब से लट रहे हैं कुछ लोग है जो इधर अकबर की तरब से लट रहे हैं एक अकबर के दरबार का एक इत्यासकार हुआ था बदायूनी वो इस युद में खुद आया था भाग लेने के लिए आप जो मेडिवल पढ़ोगी तोर पढ़ोगी अच्छी सी बुक है इसकी एक मुन्तखब उत्तवारीक मुन्तखब उत्तवारीक नाम की एक बुक लिखी थी और इसके अंदर जो बदायूनी है वो इस युद का आंखों देखा वर्णन करता है बदायूनी खुद आया था बदायूनी के लिए था बदायूनी थोड़ा यो कटर मुसलिमान टाइब का आदमी था और जब सेना आ रही थी तो बदायूनी निकात कि मैं भी चलूँगा तो लोगों का है राब क्या लाओगे आप कलम उलम घिसने वाले आदमी वहां तलवारें चलेगी तलवारें बदायूनी का नहीं वहां जब हिंदूओं का खून बएगा तो मैं अपने दड़ी के लगांगा दड़ी मैं नहीं अब लाल करूंगा, मैं इस हिंदूों की खून से जिहाद करके आउंगा मैं वहां आब यह मन चू भी ले इक इंप रहे हैं मानसिंग जैसे हिंदू को क्यों बना दिया सेना कौंण बना के बेश दिया पर फिर भी अकबर ने मांसिंग को बना दिया था मेने बता यह हल्दी गाटी जो है यह एक दर्रे का बीच की जगह है पास है दोनों तरफ पाहडियां पढ़ती है उनकी पास है वहां के बीच का एक दर्रा है एक तरफ गोगुंदा की पाहडिया है एक तरफ खमनूर की पाहडिया है पाहडियों के बीच का दर रहा है तो करते हैं जो मान सिंग था मान सिंग उधर एक जगह पढ़ती है अपने मोलेला नाद द्वारा एक बास आगे आदकना तेरा कोटा में अपने वापस याद करेंगे तो मोलेला में अपनी सेना लेके बेट गया था इधर परताप इधर एक द्वाती तुकड़ी बहुत भारी पढ़ गई थी मोगलों के ऊपर और यहां पर मोगल सेनिक भागने लगे तो मतलों बदा यूनी बहुत अचा बढ़न करता है बदा यूनी करता है कि आगे मान सिंग वाले फोजी थे उधर से जब परताप ओलों ने हमला किया तो मान सिं दोनों तरफ से मरने तो हिंदू है तेरा रिक तो तु लेकर आता वो तो फूरा हो ही जायेगा तुझ्य हिंदू को मारना था बाले मान सिंग बढ़े alburg commission बढ़ोग बणाया पीचे से और उस ने आगे जोटा मोटा ही आगर किया रब बागों में तो रहा है अकबर आ रहा है खुद बाद सा सेना लेकर आ रहे हैं बड़ी तो अकबर के आने की सूचना सुनी तो जागे मुगलों के थोड़े पेर जमेर मुगलों ने वापस लड़ना शुरू किया याद रखना कि किस्त ने हल्दी घाटी के का अंखो देखा वर्ण करता है तो बन लेटा यू नी कि ITA का नाम का था मुंथ मानचिंख उदर सेनापती बना हाती पर बीठावा मान सीरा के नाम प्रताप की नाम था है और कि परताब को इतना गुस्त्त और आपने चेत को मान ले लए चला गए और प्रताप अपना भाला फेंकता है, मान सिंग जैसे तैसे होदे में बच जाता है, होदा जो उपर आती पे बेठने की जगह होती है, उसके अंदर बेठ जाता है और अपने वार को उसको बचाता है, पर मान सिंग बड़ा इंटलिजेंट आदमी था, कते हैं कि उसकी आती की इसलिए गोड़े को जैसे तैसे करके वहां से युद भूमी से बाहर निकलता है, और युद भूमी से बाहर निकल जाता है, काते हैं कि मेवाड में जब भी राना युद भूमी से बाहर जाता है, या राना को युद भूमी से बाहर लेकी जाया करते थे, तो कोई ना कोई जहला जो होता था वो राणा की चिन पहन के और राणा की जगह लड़ता था हमने पड़ा था कि खानवा गयुद में जब सांगा जी गायल हो गये थे तो उनकी जगह पे जहला अज्जा लड़ा था एक बार फिर एक जहला ने वीरता दिखाई इस बार था जहला बिद्दा ह हम उसे जहला बिद्दा भी करते हैं या उसे हम जहला मान सिंग भी करते हैं वो जहला बिद्दा या जहला मान सिंग जो था वो परताप के सारे के सारे जो राज चिन है वो ग्रहन करता है और वहां पर बेठके लड़ता है मुगल भागी चुटे थे उसके बाद में पर जो परताब के भील सैनिक थे वो दिन में रात में हमारे पर हमले करते हैं और हमारी सैना जहां कहीं भी जाया करती थी उसको बीच में लूट लिया करते हैं अनाज और पानी के समझ्या उत्पन कर दी थी हमने जैसे तैसे करके अजमेर तक का रास्ता लिया था तो बदाए उन्हें डंग से हार का वर्णन कर देता है इस युद्ध के अंदर और बदाए उन्हें और गते हैं कि इस युद्ध के बाद में जब मान सिंग और असब खान कि मान सिंग और असब खान जब वहां पर पहुंचे अकबर के पास पहुंचे तो अकबर ने जाते ही पूछा कि क्या युद्ध जीत गए मान सिंग असब खान ने का गिन नहीं तो क्या परताप को पकड़ लाए तो उनका गिन नहीं तो क्या परताप मर गया तो नहीं तो करने का तो क्या सोच के आये थे सरधार खुस होगा सरधार इनाम देगा मंगतों लिच्टों सर्मनी आई तुम्हें हार के आगे वहां से और आज के बाद दोनों ने मूह दिखा दियान तो देख लेना कहते हैं डुड़ी बंद करवा दी थी मान सिंग और आसब खान का और द और अपने विजयता सेनापतियों कहेगा कि तुम आज के बाद मुझे दिखाई मत देना तुम यहां से भाग जाओ आज के बाद मेरे दरबार केंदर मताना पर अकबर इनके साथ बागादा करता है तो यह वह साफ साफ ही अपने पास फेक्ट है कि नहीं साब अपने किताबें लिखने लगे वे परताब उस युद में जीता था पहले है न जब नहीं भी लिखा होता था तो भी अपने वाली किताबें साफ साफ लिखती थी किस युद में नितिक विजय परताब की थी अकबर अपने किसी भी उद्देस्य में सफल नहीं हो पाया था ना वो परताप को अधिनता स्वीकार करवा पाया था, ना वो परताप को पकड़ पाया था, ना वो परताप को हरा पाया था, ना उसकी जमीन पर कब्जे कर पाया था, इसा कुछ ही नहीं कर पाया था, और करते हैं कि हल्दी काटी युद में जब मान सिंग और अकबर खुद करता है 76 के लाश्ट में जाके अकपर ने खुद ने अटेक किया था कि मैं खुद जाऊंगो यहार रेसा कैसे हो सकता है कि उसके दो सेनापती जीत के गए और बात्सा को खुद आकर्मन करने की नुबत आ गए पर अकबर आया था 15 शेतर के लाश्ट में अकपर वापस आता है और अकबर भी यहां पर आगे कोई 64 नहीं कर पाया था परताब को नहीं पकड़ पाया अधिनता नहीं करवा पाया संदी नहीं करवा पाया उद्यपूर पर कभजा किया था और उद्यपूर का नाम बदल के वापस चला गया था और उद्यपूर का नाम बदल के उसने कर द तो यह थोड़ा से याद रख लेना कि अकपर ने नाम बदल कर क्या कर दिया था मुहमधाबाद कर दिया था एक बात और बता दू फिर मैं साथी बता दू जब गहल हो गया था बाहर निकले थे और थोड़े जूर जाने के बाद में चैतक की मृत्य हो जाती है तो बलीचा न कि चतरी कहां पर बनियों तो बलीचा के अदर बनियों वापस में बातें बता दूए बार और पढ़ेंगे मल्दीगाट युद्ध की और खूब सरी बात है कि परताप और अकबर के बीच का युद्ध है परताप अकबर खुद नहीं आया था अकबर के दो सेनापती आय थ युद्ध में लड़ते हुए वीरगती को पराप्त हुए थे अफगानों का नेता हाकिम खान शूर था और भीलों का नेता रणा पुंजा इस युद्ध के अंदर भाग लेने के लिए प्र हम यह पढ़ते हैं कि जब मुगल सेना भाग रही थी तो किसने ये सोर मचाया कि बादसा खुद आगे मोगल सेना के रोकने कोशिस की, तो मिहत्तर खा नाम का सेनिक था, जिसने ये सोर मचाय था कि वापस सेना आ गई हो, और जब यहां से मोगल सेना वापस भाग जाती है, परताप उदर वापस पाहडों में चला जाता है, तो इन्होंने परताप का पिछा मान सिंग जी साथी पर बेठ के लड़ रहा था, उसाथी का नाम मर्दाना था, अभी और बाकी आती के नाम पढ़ेंगे, शुरुवात में मान सिंग ने जहां पर डेरा लगाया था आपके, उस जगह का नाम था मोलिला, और जिदर परताप का डेरी लगे वे थे, उसके ज ठैल हो गया था यूद में, चैतक जब बाहर निकला, उसकी चत्री बनी विया और चैतक के नाम पर बनी विया, तो बलिचा नाम नाम की जगए पर चैतक की चत्री बनी विया, और अकबर ने इन दोनों को जब हार के गय थे मान सिंग आसप खान, तो इन दोनों का में अना बंद करवा दिया था अकबरने खुद ने 76 के लास्ट में टेक किया था पर उद्यपूर का नाम बदल कर वाबच चला गया था उद्यपूर का नाम बदल कर उसने क्या कर दिया था तो मुहमदाबाद उसने नाम कर दिया यह बात ने थोड़ी सी याद रखने मेल से म पिले पिले रंग की मिटी है हल्दी जैसी मिटी इसलिए जिगे का नाम अल्दी गाटी पड़ अलागे इस बार अपने जो किताबे चैंज की तो बगवान जाने कोण भूंगल थार उसने नए फेक्ट जोड़ दिया उसने कहा कि इसमें मैलाएं लड़ी ती मैलाओं के आत मे अपने हल्दी लगी वी यह इसलिए नाम अल्दी गाटी तो ऐसी कोई बात नहीं है उस मिटी का रंग ही वहां पर थोड़ा हल्दी जैसा सा रंग है पिलापन लिये वे रंग है तो उसका नाम अल्दी गाटी इसा कई जिगह होता है मोजे बिका अंदर का यादा मध कि बि से एक यह तोड़ा पीले रंग लिये वे चिसका नाम क्या होगे आपने हमें हल्दिगाटि नाम उखते है अब हल्दीगाटी युद्ध की थोड़ी और बात है हल्दीगाटी युद्ध को अलग-लग इत्यासकारों ने अलग-लग नाम दिये किसी ने उसको किसी नाम से पुकारा किसी ने उसको किसी नाम से पुकारा क्या-क्या नाम है वो देखते हैं जैसे बदायोनी इस युद्ध में चुद आया हुआ था अकबर का इत्यास का तो बाधा उने शुर्ध का जो नाम देता है वह देट कर दोने होगा थो अबूर फजल अकबर के ध्रबार का एक और इत्यास कार अकबर नाम आया आल ए अकबरी नाम के उसने बुक लिखी वो इस युद्ध का नाम देता है बैटल ओफ खमनोर मैंने बता है दोनों पाहडियां लग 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 वो कि खता है खमनोर का युद्ध है करनल टोड करनल जम्स टोड युरोप के थे उनको तो अपने युरोप वोले युद्ध याद आएंगे और उन्हो और देर में बताऊंगा आपको थर्मोपोली के है आप तो इतना याद रखो उनका ये मेवाड के थर्मोपोली है याद रखना आपने और अपने एक रश्ट्रवादी इत्यासकार हुआ है बाद में अदरसी लाल स्रीवास्तो और उन्होंने वहां पे अल्दी काटी के पा ये भी याद रखना है इस यूद में कौन-कौन किस-किस ने क्या-क्या का इस यूद को तो जो बदायूनी है वो इस यूद को कते है बैटल ऑफ गोगुंदा जो अबुल-फजल है वो इस यूद को कता है बैटल ऑफ खमनोर ये दोनों अकबर के दरबारी इतियासकार उस सी उध का नाम है बाजसा बाग का इद घखे का नाम है वहां पर बादसा बाग का है इस जगह पर हुआ था तो थोड़ी अलग लेख तिजीजी आफ दो और जो मैं बता रहा था कि परताब की अधर मान शिका आती ता हुआ उसका नाम था मर्दाना करते मुगलों की तरफ से एक आती और था उसका नाम था गजमुकता और इस गजमुकता को इदर से परताब की तरफ से एक आती लड़ रहा था लूना उस लूना की खिलाफ लड़वाने के लिए लेके आये थे तो परताब की तरफ से एक आती था लूना उदर से नाम था पर अक्वर ने कहा कि नए बई यह पीर healthcare परसाद हमें मिला है पीर बाबा चिर असका नाम पार्वागा कर था नाम परसाद को मिल गया था जिसका नाम बदल दीया था राम परसाद मिला था नाम बदल के पीर है पॉब मिला यह दो आतिए न म्यात रखने सब्सक्राइब जो परताप के तरफ यह दो क्यों सदूर बर धाल मेरो की चाहर गाहं मुंग की लड़ने वाले हाथियों के नाम भी एकजाम के अंदर पूछे जाते हैं अपने आप में यह कित्ती बड़ी बात है उसका जो गोड़ा है उसके नाम पर बाकद आपने स्कूटर आया करता था चैतक किता फेमस भी चैतक जो चीज थी पुलीस वालों को जो गाड़ियां होती ह यहां से आरहा कर वापिस बेज़ दिया था तो वह सारी बाते अपने याद रखने वाली सी और देखो मैं तो अल्दी काई युद्ध को जब पढ़ता हूं तो मुझे लगता है जी तहार यह सब तो बाकी है मुझे उसमें परताप की डिप्लोमेसी बड़ी सानदार सी अच्छा एक कॉलोब्रेशन करने वाला राजा है जब हम देख रहे हैं कि उसने अकबर के विरोधियों को अपने पक्स में कर लिए और हाकिम खान सूर का परताप की तरफ से लड़ना ये सिद्ध करता है कि परताप शेकिलर राजा है और उसकी सेना में मुस्लिम सेनिक भी लड़ रहे थे अपने इतियासकारों ने केवल एक पक्स को सेकुलर दिखाने के लिए बात खूब बढ़ा चड़ा कि बता ही हमेशा कि अकबर का सेना पती मान सिंग था क्योंकि उधर सेकुलरिजम उनको इस्तापित करना था कोई ये नहीं देखता कि इधर भी ये सेम बा समाज को हासिये पर रखेवे समाज को वो तबका जो समाज की मुख्यदारा से थोड़ा अलग था उसको भी मैन श्ट्रीम में लने का परियास किया है उनको अपने बराबर लागे कड़ा किया है तो जो अंटचेबिलीटी की जिसकी हम बात करते हैं चुआ छूआ छूट की जिसकी हम बात करते हैं उसको भी कही नकंई दूर करने वाला कोई राजा दिखाई देता है तो प्रताप दिखाई देता है कि उसने न वनवाशीों को अदिवाशीuing को अपने साथ में लाके कड़ा कर दिया था तो वह वाले नाम जो है तो आपने आप में ये दिखाते है क कि वो कितना ब्रोड माइंडेड बंदा था वो कितना समरस्ता फेलाने वाला आदमी था ये सब चीजें ये सब गुन उसके प्रताप के वहां से दिखाई देते हैं आपने को कि अलदिगाठी की कि बाती आपाएं युद्ध हैं युद्ध इंप्रेलिस्टिक पावर और एक रीजनल फ्रीडब का युद्ध है मतलब कि एक तरफ अकबर जैसा राजा है जो अपने एंपार एक्सपंशन करना चाहता है अपने समराज्य को बढ़ाना चाहता है एंपररिलिष्टिक एप्रोच रखता है और अपने समराज्य वादी सक्ति के तहत आकरमन करता है परादेशप् decrease स्वतव comentarios बचाने का परियास कर तरह साथ चीश उन्ग्रेज वाजी यहिox निли般 करना चाहते है या भारत पर कबजा किया उन्होंने और उसके किलाभ हमारे ल यहां पर हम राज करेंगे एक जक्ली वेसा वेसा उसमें प्रताप और प्रताप के साथ मेवाड़ की जनता कर रही है क्यों कि वह अपने शत्र की श्वतंतरता अखंडता इंटीग्रेटी इंडिपेंडेंस जो भी है उसे बचाने का परियास कर रहे थे वो लोग एक बात यह याद रखने वाली से दूसरी बात है सभाविक्सी बात है अकबर एक बहुत बड़ा राजा है उसके पास खूब सारा धन है उसकी सेना भी बड़ी है परताप मेवाड एक चोटा इस्टेट है लगातर युद्धों में फसे होने से धन भी कमजोर पड़ा होगा कहीं ना कह सेना भी कमजोर है उसके बावजूद लड़ रहे थे वो लोग सिमित संसादन लिमिटेड रिसोर्सेज के बावजूद परताप लड़ा था इससे उसकी जो सेना थी उसकी जनता थी उसमें एक होप और मोरलिटी की बहुना जगी आसा और नितिक्ता का संचार होता उसकी से और आई एक कही ना कहीं कि नहीं हमारा राजा अमारे साथ खड़ा है बले उसके पास अंसादन कम हो लेकिन लड़ रहा है एक नितिक्ता दिखाई देती है जिसके पापा बहुत बड़े बिजनस्मेन है जिसके पापा ओल्री आईएस लगे वह थे वो एक अच्छी इंग् भी मिली थी उसके पास तमाम रिसोर्सेस थे और उस बंदेगी टॉप 10 में रेंक आगे एक उसका विपरीत एक ठेट कोई जैसल मेर बॉर्डर का कोई एक लड़का जो सुरुवात से ग्रामिन स्कूल के अंदर या गवर्मेंट स्कूल के अंदर पढ़ा था इसके पिताज से अंतर ये अपनी तयारी किये और उसका स्टेक्शन उतार भले उसकी रेंक मत गता हूं 200 आंग अगले दिन अखबाहर में हमारे आस पास में चर्चा किसकी होती है उस तोक तैन वाले की है ऊटिवेसली आखबहरों के अंदर हमें सान का बेटा बना संगर्स के से लिमिटेड हो उसके बाउज़द हार नहीं मानी उसके बाउज़ुद लड़ाई करने चाहिए और लड़ाई करने से जीच मिलती है इस से जो आज़ी लोग होते हैं आपके उनके अंदर कही नाके आसा डिखती है उनमें कहीना के मोराल अप दिखता है उनका फिर हलदिगा पर परताप के साथ में जन का नायक बन गया था आसपास के तमाम लोग वो जो जन जातियां थी वो जो भील थे वो जो गाड़िया लोहार थे उन तमाम लोगों ने इस युद्ध के अंदर भाग लिया था इसलिए जनता के अंदर आम पब्लिक में यदि नेसलिजम को युद्ध जगाता है तो वो युद्ध अल्दिगाटी है अब और कभी नोटिस भी कीजिए इस बात क कि किसी भी चीज का महत्वत तब नहीं है जब वो हुई है महत्वत तब है जब होने के बाद भी उसकी इंपॉर्टेंस ज़री दहिया नहीं रही वो हमें दिखते है कि हाल्दिगाटी आज भी रेष्टरवादियोंके लिए मोटिवेटर का काम करता है आज भी रष्टरवादियों के लिए नेशनलिस्ट के लिए इंस्प्रेशन का काम करता है और हमारा जब नेशनल मुव्मेंट चल रहा था तो हमारे जितने नेता थे तेलक थे कोई चंदर सेकर आजाद थे तमाम लोग उन वीर सावर करते तमाम लोगों के कहिना के दिमाग म उनके उदाहारणों में उनके भास्नों में मिलता है यिस परकार हल्दीमाटी ऑफ उनके पर बंगाली ओने जब आज सोचता है बाकी भारत कल सोचेगा तो बंगालीयों में सबसे पहले रष्टरवाद की बहुना आई थी पर बंगालीयों जब नेताओं जो नेता थे उन्हें जब नसलिजम आया तो उन्होंने का यहार इस रष्टरवाद को और आप किसे किया जाये? रूट लेवल तक कैसे लेके जाये? जन्ता को इसके बारे में किसे बताया जाये? वैसे हीरो होने चाहिं है अपने पास में जो को लोगों को इंस्प्रेशन देश्के लोगों को मोटिवेट कर सके वो हिरो रजस्तान वाले थेतु तौब वो पने तो आगे फोर्वड करने वाले वह लोग उन्होंने तब तक जंपstone की किताब पढ़ली थी ठोड़ी किताब पढ़ली पर उन्होंने यह बताना शुरू किया किया लड़े होंगे इसलिए हमार अमेसा और लिए एक मोटिवेशन कांव करता हूं तो वहां युद्च्व कौन कौन से की पानीपत है तराइन है यह सब युद्च्वे मुझे ने लगता किसी बंदे कभी मन में आता कि आर मैं तराइन देख के आउंगा या मैं कभी पानीपत देख के आउंगा या मैं कभी खानवा देख के आउंगा हाँ आप जब वहां से निकलते हैं तो आपके मन में इस्ट्री के प्रति उत्सुकता जरूर जागरत होती है और आपको लगता है अच्छा यह वो पानीपत है जहां पर युद्धुआ था यह वो तराइन है जहां पर चुराच्वान और गोरी लड़े थे यह वो खानवा है जहां पर सांगा और बाबर लग लग लिए ऐसा उत्सुकता है उत्पनों सकती है परणतू आप और मैं हमेशा देखते हैं आपने आस्पास में नोटिस किया होगा जो कोई उध्व और आता है वो अल्डी-गटी जाता है यह दो लोग लग अल्डी-गटी से बाकेदा लघ़ाओ आज भी उतना ही है合 निए आज भी कहीं नहीं हैं तो सक्हों किण 다λαकर यहाद इंपॉटेंश अपक्पशें से आप से उसका इंपेक्ट पुछें तो ऑडिका ने तो यह सारी बाते भी आत्ली है आपके बारे में अल्दी घाटी आप जानते ही हो मैंने थोड़ी सी बाते और बता दिया आपको अब आगे पढ़ते हैं देखो इसके बार लो एक और यो दोर आ गया मैंने का अल्दी घाटी के अंदर जब मान शिंग और रासब कान हार के चले गए अकबर खुद आया और अकबर ने खुद ने आके यहाँ पर कमांड किया लेकिन अकबर भी कुछी नहीं किर पाया उध्यपूर का नाम मोहमदा बादगर कि वापस चला गया तो अब अकबर ने अपने एक बहत्रीन कमांडर को बेजा था साभाज खान 77, 78, 79 ती ने टेक किया था और कते भी कुम्बलगड की किले पर कोई कबजा नहीं कर पाया था पर साभाज खान इस पर एक बार कबजा करने में सफल हो गया था तीन अप्रेल 1578 गो उसने कुम्बलगड पर एक बार कबजा कर लिया था परताब को यहां से निकलना पड़ा परताब भान सौनगरा थे उनको यह किला दे के चले गए थे और वहीं कुल्यारी गाउं पड़ता पास है कुल्यारी के पास में एक जगह पड़ती आवर गड़ और उस आवर गड़ को अपनी कुस दिनों के लिए ऐस्ता ही राजदानी बनाई थी तो कुम्बलगड जब किये थे साबाज खान ने कबजा करना में सफल हो गया था तीन अपरेल 1578 को कब-कब हम लेके थे 77, 78, 79 और परताप ने उसके बाद कुस दिनों के लिए अपने एस्ता ही राजदानी गहां पर बनाई थी तो आवर गड़ के अंदर एस्ता ही राजदानी उन्हों ने अपनी बनाई थी थी थोड़ी ये बात याद रिख लेना आप और इसी टाइम करते हैं कि जब कुंबल गड़ पेन कमजा हो गया था तो परताप यहां से इदर की तरफ जा रहे थे गुझरात के अंदर एक जग़ा परताप का ससुराल था और रास्ते के अंदर एक गाउं परता है चूलिया और वाँ चूलिया नाम के गाउं के अंदर उनको सेठ मिले भामासा और उन्होंने का विये से सि хотर तो कहाश पैसे टकैंगी मिस विवस्ता करनी पढ़ेगी तो आपने थो ठीप वलस्ता करने के लिए मैं जा रहां उनगा चिंताये करो मैं बेटा हूं जब तक और उन्होंने अपनी पूरी संपत्ति लाकर उनको दान कर दी थी सारी संपत्ति उनको दे दी थे कि इतने रुपए दिये थे कि पत्चीस हजार की फोज 12 साल रह सकती है कि कि पत्चीस लाख रुपए नगज कैस और 20 लाख की सोने के अस्परियां लाके दी थी किता धन दिया होगा उस आदमी ने कि पत्चीस हजार की फोज को आप 12 साल तक कंटिनूर रख सकते हैं इसलिए आज उन भामासा को हम इतना याद करते हैं आप फिर देखिए कि प्रताप के साथ जुड़ी वी एक एक चीज कैसे फेहमस हुए मैं चैतक वाली बात बताई भामासा आज भी कोई पैसे देता है आपने यह तो भामासा है आज भी गौर्वर्मेंट की योजना है चलती है नाम भामासा है उजना होती है आज भी किसी स्कूल के अंदर जाओ चंदा देने वाले जित्ते लोग है उनकी ल चैते है मतर्क प्रान दें दोनों आए तह पोड़े दा दृब या नाम होना होता है उनका होजाता है वरना मुक वैम्यं नियुक दोनों थे पर आपने बामासा या नहीं हुआ पर आजीब सा लगे कि किसी स्कूल के अंदर बामासाओं की सूची कि जग़े लिकात बावात अगे लिखावा एक शेरपुर गटना देखो यहांपे परताप को अनी等 साः नहींपाया परतापको अधिनतान इस्यो कआर पाया परताप को मार नहीं पाया परतापप наконец पाया है सफलोकर जब वापस ट्लोटा सभाज खान के लिए तो और बेचा रहे एक बार आए आम लागर के वापस चला गया दुबारा जब अकपर ने बहें तो चिला गया तो इस बार पीछे जागी बेड़ जाओ कहीं पर एक बार और बेचा ता फिर वह टो तो कस्मीर चला जब ये बाते वी तो अकपर ने इस बार एक नए सेनापती बेजे अब्दुल रहीम खान खाना चोटी किलास होगे अंदर कभी दोही पड़े होंगे रहीम जी के दोही रहीम रहीम को यह इस सेनापती बनागी बेजे रहा पहाडों में शेरपूर नाम की जगह थी जब लंबे-लंबे आकर्मनों के लिए जाते तो आपने वीवी बच्चों को इन साथ में लेके जाया करते थे तो रहेम जी की बच्चाया है थे रहेम जी बले आदमी भूत सिध्य आदमी थे रहेम जी ने का रहे कौन लड़े अफ़ाल तो रहेम जी ने अपने केंप लगाये प्रताप पर अम्ले अम्ले करने बंदी गिरती है अडली अपने शिकार विकार खेल कर वापस आ जाए और थोड़ दिनों में अकबर को चिठी लिख की बेश दे कि हमने प्रताप को पकड़ तो क्यों आत नहीं आया तो मैं तुम्हें बता दूँगा तक पर कोई नहीं वेल ट्राई वेल ट्राई इस बार वाबस अपने लगे रो पकड़ के लाइना है इधर प्रताप को पता चला प्रताव ने आजकल क्या वा है मुगलों के तरफ से अठेक वेट है कि उन्हें बं मॉर्निंग वोक के लिए गया होगा गूमने के लिए गया वा था और उसने देखा क्यार मुगलों वाले जो कैम्प हैं वो तोड़े सुनने से पड़े वह पास में गया उसने जाके आवाज लगई भी रेम जी रेम जी अंदर से महिलाओं की आवाज आई कि रेम जी यहां तो और द्मने डाव ब्हान की बात नावं प्रताब की बता है क्या है उसने घरेम जी शिकार करने के लिए बाहर गये है तो यह ठीकर को आशिक आवर जिए पराद आप ज़ो वह पता चला चला बने पर ताम अपने उमर से थपड मारा उन महीलाओं को कहा कि तुम्हें डरने की कोई आउ सकता नहीं है तुम मेरी बहन बेटियों के जैसी हो उनको आराम से रखा वहाँ पे रहिम जी के पास वापस बेजा वापस लेटर लिखके बेजा कि रहिम जी गलती भी आइंदा से इसा नहीं है जाकर कि प्रताप ने इतना अच्छा भी हेव कि हमारे साथ में रह्म जी बड़े राजी वे और रहिम जी ने तब कहा था कि धर्रसी धर्म रसी कि एक दिन जो खुरासान के मुगलाएं में ये एक दिन सब समक्त हो जाएंगे लेकिन रहना तुमारी धर्ती और तुमारा तो धर्म है ये में सब बना रहेगा और कोई आदमी दुस्मन के आई भी महिलाओं को वापस बेज़ दे नितिक रूप से कितना स्रेष्ट मनुस्य रहा होगा वो ऐसे उधारन बहुत कम मिलते हैं वरना उस समय दुस्मन की बहु बेटियों को उठा कर लाना रापस में बांट लिया करना सामनने सी बातें हुआ करती थी पर यदि कोई नहीं करता है कितना महांतम महांतम चरित्र का आदमी रहा होगा वो परताफ इसलिए प अल्टी डाइमेंस्नल परस्नलेटी बंदा है उसके इतने आयाम खुलते हैं रक्तित्व है कि आप सोच ही नहीं सकते कि वो सेकिलर है वो जो उसको दूर कर रहा है वो महिलाओं की परती अच्छी भावना रखता है वो रश्टरवाद की भावना है जगाता है वो एक सेल प बनाना जानता है वो आदमी तो कहते हैं अमर सिंह उन बेगमां को बाद में वापस अमर सिंह जिन बेगमां को लेके आगे थे परताब ने उनको वापस पहुंचा है यह शेरपूर वाली घटना है थोड़ी ती याद रिख लेना बस घटना आप आगे बढ़ते हैं देखो वापस अकबर को बता चला कि रेम जी के साथ यह मेटर वापन रेम जी का रेम जीर वापस अजो परताब को क्या संबढ़ों कि लुगा यह नहीं संबल रही है और इस बार एक नया सेना पती बेजा गया अकबर के खुद के अंकल थे सुल्तान खान इस बार सुल्तान खान को बेजा कि आप जाओ और आप जाके परताब को पकड़ के लिए सुल्तान खान बड़े सांदार सेना पती थे सुल्तान खान ने यहां पर आते के ते चोकिया मने मुगलों के चार चोकिया वाकरती थे यहां पर एक डुंगरपुर की तरफ एक चोक पने की तरफ चॉकी वा करती दिभेर यहां पे मुगलों का पहर शेका ठाड और प्रताब इसे बाहर नहीं निखल अब बाहर निकलना है पड़ेगा अनाज पानी के लिए और अपने पकड़ लेंगे या उसको मार देंगे या संधी करवा लेंगे या पकड़ के ले जाएंगे उसको और परताब तुप चाप एदम यूद देख रहा था क्या करना है क्या नहीं करना है और 1582 एक दिन अचान सुटी सीट टुखड़ी वहां पर आप चाने ओचब हमला करती है उनके ऑपर सुल्तान खान समेथ बूरी सेना क को उजाड़ कि रख दें तरह उस युद के अंधर और इस युद को तो अमर सिंठी के लिए याद किया जाना चाल 커피 अस तो प्रताब का राजकुमार में एक उसके लिए याद किया जाना था कि उसने सुल्तान खान को जब तलवार मारी थी तो सुल्तान खान को बीच में से दो टुकड़े करकर रख दिये थे उसने गोड़े समेत चीर दिया था इस युद में अमर सिंगी बहादूरी का युद है इसमें मुगल सेना नायक तक को मार सुल्तानका और इस युद में कते हैं कि आसपास वाले रज्य थे वह और प्रताब का साथ देने के लिए इडर, बास्वडा, प्रतापगड, इन सबने और प्रताब का साथ दिया थे और जमस्तोर्ड तो इससे इतना खुस है कि जमस्तोर्ड का ताह है यह मिवाड का मेवाड का मेरातन है यह युद्व अपने आपके इंदर मैं अभी बताऊंगा थर्मोपोली और क्या है पर देखो चार जीत एक तो इस युद में परताब जीत गया एक यह कि अमर सिंग ने इसमें मुगल सेनापती सुल्तान खान को मार दिया था एक यह कि आसपास वाली सार उस युद के बारे में इती अच्छी बातने गयता है और उसको मेराथन के युद के बराबर बताता है मैं और बताऊंगा आपको मेराथन के बारे में और हमारे इतियास में दिवेर का नाम नहीं है हल्दी गाटी को बच्चा बच्चा जानता है पर दिवेर के बारे में को बताना बनाने में बहुत अच्छातार आसपास की सेनाय भी उसके साथ में आ उसमेन मुगल सेनागी साप साप हार हुए एवन यहां तक की मुगल सनापती तक मारा गया है दिवेर बताते तो उन्हें बताना पड़ता कि अमर सिंग भी अपने पिता के समान उतना ये बड़ा माहन यद्धा था और उसने सुल्तान खान को अपने तलवार के एक वार से समेत गोड़े चीर के रख दिया था पर हमारे इतियासकारों को यह नहीं बताना उनको कहानिया सुना नहीं कि हल्दी गाटी युद्ध के बाद में परताब के आर्थिक हालत खराब हो गई थी परताब के बेटे के हाथ में घास की रोटी थी अमर सिंग के हाथ में वन बिलाव घास की रोटी चीन के भाग गया था और वो जो कविता हैं वो कहानियां जो इतिहास में पढ़ाई जाती है हरे घासरी रोटी ही जद बन बि पर तो इतिहास नहीं है जहाना पहुंचे कभी जहाना पहुंचे रवी वहां पहुंचे कभी कभी एक्जेजरेशन करता है अतिशोक्ति करता है एक्जेजरेट करके चीजों को एक अलग लेवल पर लेके जाता है पर तो हिष्ट्री नहीं है वहां पर और लोग उसको मुझे और बड़ा आजीब से लगता है कि आर अमर सिंग जन्म 1569 में हो गया था मैंने और बताया था कि 1559 में अमर सिंग की जन्म के समय ही उदेपुर की स्तापना किये क्योंकि उसमें उदे सिंग जी एक लिंग जी की दोख लगाने के लिए गए वे थे 17 साल का था हल्दी का युद्ध के समय और तुम करें 17 साल के लड़के के हाथ से और वन बिलाव रोटी चीन के भाग गया था यहां पूरानी कहावतों के अंदर कहावा है आठ बरसरो कुकर जिये तेरा बरसरो जिये सियार बरस 18 चत्री जीवा आगे जीवन को धिकार के 17-18 साल तक ही जीता उसक किस परकार एक राजा ने इतने बड़े सक्टी साली समराट को सर्जी के लिए स्ट्राइक करके हरा दिया था पुरी शेना को तित्र बित्र करके वहां से फैंक दिया तो दिवेर याद रखना अब लो मैं मेरा थन वाली बात में राता हूं यह थोड़ा बताता हूं आपको दो चीज़े एक युद्ध के लिए जम्स्टोड कता है मेवाड का मेरा थन एक युद्ध के लिए जम्स्टोड कता है मेवाड की थर्मोपली पापस बात सुनना, इरान एक देश है अपने परसिया बोलते थे इस ताइम इसको फारस, यहां पर एक राजा आवा था डेरियेस, अपने हिंदी की किताबे लिखती है, इसको दारा, अपने हिंदी वालों ने बड़े अन्याय किये हैं, अलेकजन्डर को बापड़े को बना दिया शिकंदर, डेरियेस को बना दिया दारा, तो यह से कोई नाम बना देते हैं अपने वाले तो, तो मुचिन को बना दिया चंग Greece. यहां पर हमला किया. यूनान में कई चोटे-चोटे स्टेट थे. एक स्टेट का नाम था Athens. एक स्टेट का नाम था स्पार्टा. एथेनस पर वो हमला करता है. 490 BC में. मेराथन के मैदान में. मेराथन जगय का नाम है. है नहीं पहाँ परती में प्रället के थोडि ँव बढोगी आ नहीं पड़ा एंधर करें कर्दाइन महीं देता है जो फिलोसोफिर Van करतेंस को सुक्रिकद्रिख सूक्राथ प्लेटो शुक्राद यो यह ये सारे के सारे शूकराइंस the बहुत अच्छे थे, करने के लिए हो मेरा थन की मैजान में हम पर्सिया की किलाब लड रहे हैं, कते हैं बरसात का समय था गोड़े चल नहीं सकते थे इसलिए फिशी पिडिश दोड़ के जाता है दोड़ लगाता है और कते हैं कि उसने 48 घंटों के अंदर कम से कम कोई 1500 मील की यात्राता ही कर दी थी ता थेज वो दोड़ के गया था और वो वहां पर पहुंचा और उसने जागे स्पाटा वालों का आगे स्पाटांस मेराथन के मैदान में हमारा युद्ध चल रहा है आप हमारा साथ देने के लिए आओ लेकिन हालांगे स्पाटांस नहीं गए इसनापती हुआ करता है दिवेर के उस मेदान के अंदर स्ल्टान खानके बड़ी सैना को घटादीया था मोगwend बात्षा अकबर की एक बड़ी सेना को रहा दिया था वो इसके लिए आज भी हम लंबी दोड जितनी भी होते है उन सबको हम मेराथन की दोड गरते है किते हैं Darius की हार का बदला लेने के लिए इसके ठीक 10 साल बाद 400 CBC में उसके बेड़े जरक्सीज में वापस हम ला किया, इस बार थर्मोपोली वाली जगह पे लड़ाई भी, थर्मोपोली भी वहां पर एक जगह का नाम है, वहां पर लड़ाई भी, इस बार एथन्स और स्पाट्रा मिल के लड़े थे, जरक्सिज के बहुत बड़ी सेना थी, और इस बार जो सेना पती था, वो जी जान से लड़े होंगे, यदि आपने Hollywood की movie 300 देखी है तो और आप दंग से देखोगे, जी जान मतलब यूँ प्राणों की अंतिम बाजी लगा दी थी अपने देश को बचाने के लिए, जम स्टोड गता है, जिस परकार उस थर्मोपोली के मैदान के अंदर मतर कुछ थर्मोपोली है, वोगे तो दिवेर मेवाड का मेरत है, तो यह बात याद रख लेना भाई, तो आप 300 movie देखोगे, तो उसके पर आप चीज़ें और देख लोगे, तो आपको कि यह थर्मोपोली हो और इनको यह क्यों कहा जाता तो उसके पीछे रीजिन यह, अपने किसी गाउं में थर्मोपोलियां हैं, घर में लिए निडimanaस हुए है, उसने का आपकई तो एक लिए निडास है, इनके हर गाउं में थर्मोपोली हैं, यह तुम्यर हर घर में लिए निड आगे देखो करते हैं कबर ने ठीक ट्राइए कि इस बार वापस 1585 में मान सिंग अंकल लुआ करते जगनात कच्वाहा जगनात कच्वाहा को अटेक करने के लिए बेजागी जगनात तुम जाओ और तुम अटेक करके आओ लेकिन जगनात कच्वाहा को भी सफलता नहीं मिली ये भी वापस चला गया था और फिर आपने तो वापस जाते थे थे भीलवड़ा में देथी होगी थी मांडल के अंदर तो वां मांडल में चत्री और बनीवे जगनात कच्वाहा की तो लेकिन उनको भी सफलता नहीं मिली ये थे अलागे इस बार प्रताप को घुस्वाहे क्या मांगते हैं कभी मान सिंग आ जाता है कभी भगोंदास लड़ने के लिए लिए जाता और प्रताप ने इस बार अमेर के कि लाखे पर कभजा करिया था और और अमेर का एक सबसे वेपारिक केंदर, जो मुखे वेपारिक केंदर था, मालपूरा था, कते हैं परताप आपने मालपूरा पर आकरमन किया था यहां पर कब जगर लिया था, मालपूरा पर अधिकार कर लेता है, तो यह बदला लिया था उसने कच्वाहों से, इसके बाद परताप की डेट्थ 97 में भी है, तब तक 12 साल तक अगले वापस कोई उसने अटेक नहीं किया थे, तो यह थोड़ा सा याद दिकले ना, आगे बढ़ते हैं देखो, और क्या है, आगे लिखा परताप की निर्मान करे, दो बातें देखो, मैं भी बताई जो, एक तो जब उ वादियदुन वालिय था जाल रातला, और यहाँ पर शिवजी के भगते हैं तो। यहां पर महादियोजी का दिर बनवया था, निलकंट महादियोओ, । नीलकंट महादयों का मंदिर बनवाया था यह दो मालपूरा में थी यह करवाया फिर जब परताब पर अटेक उने बंद हो गए थे तो परताब बाहर निकल के आया था और बाहर निकल के आगे उसने अपने एक नही राजदा नहीं इस्ताफित की थी चावंड अधिध उद्यपूर के ंदर चावंड नाम की जगया यहां पर नहीं राजदानिक इस्ताफित की यहां पर खूब सारे हेन् प्रताव के दरम्निक्ति हमें तो सब से याद रखने वाली यहां से मेवाड की पेंटिंग ञिए अलाग कि पहले से पेंटिंग हो ने किसे प्योग कों बात हुटा हुट hmond रोज सी क्या मुख्य चितरकार था उसका नम था नसीरुदीन लड़ने वाला राजा क्योंकि पढ़ाय वो गया दूसरी चीज इसलिए नहीं पढ़ाय गई क्योंकि यह बताते कि प्रताप ने आर्ट एंट कल्चर के डाउलोप्मेंट भी किया गया था तो हम पूछते कि कौन सी तो इसाब पैंटिंग एक तो उसका एक अलग आयाम खुल प्यार करने वाला बंदा भी था फिर दूसरी बीड़ी बाद फिर पूछते क्यार पैंटर कौन थे तो पैंटर नसीरुदिन था जक मरा के लिखना पड़ता कि शेकलोर राजा था उनको शेकलोरिजम एक साइड में दर्साना इसलिक खाई गए पकि नसीरुदिन जैसा चि सांतिकाल कि बिताए था सांतिकाल कि एवन जुक बाहन चया हूँ कते है कि उसिस ने को शेकी साहेद हो गए थे उनके परिवार वालों के पुनरवास की जो आज जो आप पढ़ते हो ना कि सहीदों के परिवारों को प्लोट मिला सहीद के परिवारों को पेट्रल पंप मिला ये उस टाइम परताप कर रहा था ये सब बातें वीर गती में जित्य प्राप्ति उनके बच्चों का मैं ध्यान रखूंगा तब जाके जनता जुड़ती कि नहीं हमारा राजा हमारे लिए लड़ रहा हम इसका पूरा पूरा साथ देंगे तब ये सब चीज़ें आती है और पढ़ते हैं देखो आगे तो याद रखना कभी अंसुर के इंदर लिखना कि उसने सहीदों के परिवारों के लिए क्लिए क्या क्या ववस्ता कर दी थी आगे आगे लिखावाया उसके दर बार में विद्वान कौन-कौन थी थोड़े पढ़ लेते हैं देखो इस बार ही मेंस में क्यूश्चन था जैसे एक विद्वान थे इसके दर बार में चक्रपणी मिस्र चक्रपणी मिस्तर नाम करें विद्वान होए थे किताबे हैं कुछ रज्या भीशेक मुहरत माला और विश्व वल्लब यह कुछ किताबे लिखे थी कौन-कौन से होगी रज्या भीशेक मुहरत माला और विश्व वल्लब राजा भीशेक नाम से पता चलता है रास्त्रलक कैसे किये जाते हैं उनके बारे में मुहरत माला जोतिस एस्ट्रोलोजी जो होती है उसकी कई तो प्रताप को बगीचों में बागवानी में गाड़नींग में होटी कल्चर में बड़ी रूची थी होबी थी उसकी इसलिए प्रताप ने चकरपने मिश्र करके किताब लिख वाई थी क्या रिये लिखो तो आप जब कभी प्रताप के परस्टनलीटी की विशयसता है ल बुक है तो चक्रपाने मिस्टर हुए तो इस बार मेंस में पुछा था इसलिए मुझे याद आगे फिर एक राइटर है हेम रत्म सूरी नाम करें है हेम रत्म सूरी नाम करें सूरी मैंने बताए दिया जैन राइटर किताब लेकी थी गोरा बादल रिच्चो पाई अब गोरा बादल अपने पहले वीडियूं पड़ चुके थे वर्पेल पड़ा ता गोरा बादल के बारे देखेखलो तो गोरा बादल वाली बात यह थे रा सो तीन की याद अभी तक रखी जारी और ये तो ओर मुझे बड़ा जोड़ दार लगता है कि पर दाफने एम्रतन जी को कहा कि अम्रतन जी आर गोरा बादल अपने मेवार के बहतरीन सेना पती हुए उन पे बुक लिखो उनका साब लिख देंगे पदमीनी पे लिखीती नों पदमीनी चौपाई भी लिखीती चौपाई मतलब 4-4 लाइन जिसमें होती हो चौपाई दो-दो लाइन जिसमें ह अब लिख दूँगा प्रमजीत दिन लिखो मेरा घर परिवार का खर्चा कैसे चलेगा और इस भुक का खर्चा को न देगा तो भामा सागय भाई जो ताराचन थे वह बैड़ थे उनका रहे क्या बात कर दे आर मैं दूंगा इसका सारा खर्चा आप तो किताब लिखो तो प्रताप ने गाउं दान में दिया था, मंडेर, मंडेर की जागीर दान में दी थी, और इसके लिए बाकर एक पुरा अभिलेक है, 1586 का उध्यपूर अभिलेक है, उध्यपूर इंस्क्रिप्शन है, जिसके अंदर ये लिखावा है, कि प्रताप ने सादुलनात त्रिवेदी को मंडेर नामक गाउं दान के अंदर दिया था, डोनेट किया था उनको गाउं, अब काम की बात क्या, काम की बात ये है कि जब हम ये काते हैं कि हल्दी गाटी वाले युद में अकबरन जीत गया था, इतियासकारों ने वापस जब इस पे सोध किया, जब रिराइटिंग को विश्ट्री वा कि अगवा कि इस के जाइड को विश्ट्री वा तो लोगों हो सकता है कि पास के गायों की कोई रताप और gitu मंदेर वहां के एकदम पास का गाउं है उद्यपुर्वाला जो अभी लेक है मंदेर जागीर देने का यह भी सबूत अपने आप में हल्दीकाटी युद्ध के अंदर प्रताब जीता था इसलिए जमीन उसके पास थी तो वह सदुलनात्र त्रवेदी को मंदेर गाउं की जा सब्सक्राइब जानकरी 1598 के उद्यपुर इंसक्रिप्शन से मिलती है और दो चारंण कवी है चारंण पोईट है एक का नाम है मला संदू एक का नाम है रामा संदू फिर तो एक लाश्ट बात बची है अपने कि प्रताप की मृत्यू हो तो कहते हैं उन्नीश जनुवरी उन्नीशो सित्यानमागो प्रताप की मृत्यू हुई थी इसा कहा जाता है कि वहां पर एक धनुष को खेंच रहे थे उस धनुष को खेंचते समय पीछे गिर गये थे पीछे गिरे थे तो सर में लगी खून का क्लोट बन गया था उसके बाद उन्नीश जनुवरी पंद्रा सित्यानमागो वहां पर प्रताप की चत्री बनी दी वहां पर प्रताप की चत्री एट पिलर्स आठ खंबें उस चत्री में इतियासकार केते हैं कि प्रताप ने अपने मृत्यु से पहले मेवाड के वो इलाके जो अकबर ने कबजे कर लिये थे वापस चेन लिये थे कि उल दो किले नहीं ले पाया था हूँ ये तो चितोड का किला वापस नहीं जीत पाये थे एक मंडलगट वाला किला वापस नहीं जीत पाये थे इन दो को छोड़के संपूर्ण मिवाड उसमें वापस जीत लिया थे तो ये दो याद रखना कि कौन से दो किले वापस नह गया ऐसे लोगन कार ये कैसे वा और जो अकबर को खुश होना चीए कि उसका एक दुस्मन मरा है लेकिन इसका तो मुई उतर गया आपने आपके अंदर तो दुर सा आड़ा थे उन्होंने एक दोहा बोला था उस्टाइब गहलोत रान जीत गयो दसन मूंद रसना डसी निसास मुख भरिया नैन तो मरत साब प्रताप सिंग यह गहलोत राजा प्रताप सिंग आज तुम जीत गए आज तुम्हारे मृत्यू का समाचार सुनकर तुम्हारे सत्रू अकबर की भी आंखे भराई थी उसकी स्वांस उपर चड़ गई थी अस्ट्रिये से उसकी जीब उसके दांतों के बीच में आकेर कट गई थी और दुरसा आड़ा खुब तारीश में करते हैं प्रताप की इनकी आगे और जो किताबे में आगे और पड़ाऊंगा यह सब प्रताप की बाते थी आप घर पे ट्राई करना कि आप मैंस में कभी क्यूस्चन आ जाए कि फिचर्स और प्रताप लिखे जाए प्रताप के व्यक्तितों की विशेशता है लिखे जाए तो आप कौन-कौन सो पॉइंट लिख सकते हो वह आप पॉइंट लिखेने को चीज करना कल अपने ओर डिसकस करेंगे इस पर इंपोर्टेंट राजा है पूछ सकता है प्री मेंस इंट्रिव किसी के अंदर्पी दने बाट